मैं शीतांशु कुमार, असम विश्वविद्यालय हिंदी विभाग में प्राध्यापक हूँ। आज e-PG Pathshala हिंदी के प्रश्न पत्र दलित साहित्य के अंतर्गत हम वैश्वीकरण और दलित साहित्य विषय पर बातचीत करेंगे। इस पाठ के अध्ययन के उपरांत आप वैश्वीकरण की अवधारणा से परिचित हो सकेंगे। दलित विमर्श और वैश्वीकरण के संबंध में विभिन्न चिंतन धाराओं के विषय में जान पाएँगे। वैश्वीकरण के दौर में पारिवेशिकता से मुक्ति के सिद्धांत का विश्लेषण करने में समर्थ हो पाएँगे। दलित राजनीतिक चेतना पर वैश्वीकरण के प्रभाव से परिचित हो सकेंगे और यह जान पाएँगे कि दलित स्त्री लेखन ने वैश्वीकरण को किस प्रकार देखा है। दलित समाज और साहित्य पर वैश्वीकरण के प्रभाव को चिन्हित करने के लिए हमारे लिए सबसे पहले यह समझना जरूरी है कि वैश्वीकरण से हम क्या अर्थ लें और हाशिए के समाज के साथ यह किस तरह पेश आता है। दुनिया में विद्यमान विभिन्न संस्कृतियों को मानवीय धरातल पर एक करने के प्रयास, अंतर्राष्ट्रीयतावाद या विश्व बंधुत्व जैसी बातें बौद्धिक जगत में होती ही रही हैं। किंतु 1990 के बाद से वैश्वीकरण की जो प्रक्रिया आरंभ हुई है उसकी परिभाषा इतनी सरल नहीं है। इस पद के प्रसार का संबंध विश्व अर्थव्यवस्था के नव उदारीकरण के साथ है। आज जब इस पद को परिभाषित किया जाता है तो सामाजिक सांस्कृतिक पहलुओं के साथ जो नई आर्थिक नीतियां आई हैं, इन आर्थिक नीतियों ने जिन आर्थिक परिघटनाओं को जन्म दिया है उनको भी बराबर ध्यान में रखा जाता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि इन आर्थिक परिघटनाओं ने हाशिए के समाज के जीवन को अत्यधिक प्रभावित किया है। जब जीवन प्रभावित होता है तो संवेदनाएं भी प्रभावित होती हैं और जब संवेदनाएं प्रभावित होती हैं तो साहित्य का स्वरूप भी बदलता चला जाता है। वैश्वीकरण से तात्पर्य।
वैश्वीकरण को लेकर वैचारिक जगत में स्पष्टतः दो धड़े हैं। वैश्वीकरण के समर्थक बुद्धिजीवियों का यह मानना है कि यह दुनिया के विभिन्न देशों के बीच विद्यमान दूरी को निरर्थक साबित कर रहा है। इस दूरी को मिटाने में टेलीविज़न, सूचना और संचार क्रांति के जो विभिन्न माध्यम हैं, वे बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। इन दूरियों के मिटने के फलस्वरूप इन बुद्धिजीवियों का मानना है कि जो विभिन्न अस्मिताई बंधन हैं, सीमाएँ हैं, वे कमज़ोर पड़ती जा रही हैं। इन बुद्धिजीवियों का तर्क है कि वैश्वीकरण के विस्तार के साथ, इसकी प्रक्रिया के बढ़ने के साथ जब पूंजी का अबाध प्रवाह संभव होगा तो दुनिया के विभिन्न देश अपनी अर्थव्यवस्था को और भी अधिक विकसित करने में सक्षम हो पाएँगे। जो देश समय के साथ अपनी सीमाएँ बहुराष्ट्रीय निगमों के लिए खोलते जाएँगे, वे अपने स्थान पर रहते हुए अपने घर बैठे-बैठे दुनिया भर की खुशहाली, सुख संसाधनों का उपभोग कर पाएँगे। इस तर्क के अनुसार सूचना, संचार तंत्र और अर्थव्यवस्था अब मनुष्य के लिए ज़्यादा सहज, सुलभ और फायदेमंद हो गए हैं। दूसरी ओर वैश्वीकरण के विरोधी बुद्धिजीवियों का यह स्पष्ट मत है कि वैश्वीकरण पूंजी के अबाध विस्तार और नई आर्थिक नीतियों से प्रेरित जनसंचार माध्यमों के जरिए एक तरह की छवियों और संदेशों को परोसता रहता है, ताकि उपभोक्ताओं की प्राथमिकता को समरूप बनाया जा सके। इस समरूपीकरण से बहुराष्ट्रीय निगमों को सबसे पहले यह फायदा होगा कि तैयार उत्पादों की विश्व बाजार में बिक्री सहज हो जाएगी। वैश्वीकरण मूलतः पूंजी केंद्रित अर्थव्यवस्था की पोषक अवधारणा है, जिसमें विभिन्न राष्ट्रों की अर्थव्यवस्थाएँ पूंजी और बाजार के उदारीकरण के पक्ष में संलग्न होती जा रही हैं। इसका मुनाफा कुछ लोगों तक पहुंचेगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोग गरीब होते जाएँगे।
इस तर्क के अनुसार वैश्वीकरण आर्थिक और सामरिक रूप से क्षमतावान शक्तियों द्वारा विश्व राजनीति, संस्कृतियों और अर्थव्यवस्था को अपनी आर्थिक जरूरतों के हिसाब से सूचना और संचार तंत्र के विभिन्न साधनों के माध्यम से नियंत्रित कर लेने की एक परिघटना है। लुभावनी शब्दावली और रंग रूप में प्रकट होने वाली इस परिघटना ने बाजार और उपभोग की इच्छाएँ तो पैदा की हैं, लेकिन पर्दे के पीछे भयानक विवशता, क्रूरता, उपभोगवादी मूल्यों की आक्रामकता, बहुलतावादी संस्कृति का विनाश। विद्वानों का यह मानना है कि अमेरिकीकरण और पश्चिमीकरण की जो पैरोकार शक्तियाँ हैं, वे विविधता, बहुलता और बहुसांस्कृतिकता के प्रति संवेदनशील नहीं दिखाई देती। इस संवेदनहीनता का सबसे ज़्यादा असर उन समुदायों पर पड़ता है जो सबसे अधिक हाशिए पर हैं। उनकी भाषा, संस्कृति और परंपरा इस प्रक्रिया में सबसे ज़्यादा असुरक्षित है, क्योंकि प्रतिरोध की सबसे अधिक गुंजाइश भी वहीं पर होती है। दलित विमर्श और वैश्वीकरण। दलित विमर्श में भी वैश्वीकरण के संबंध में दो तरह के विचार मिलते हैं। चिंतकों की एक धारा यह मानती है कि इस प्रक्रिया में पारिवेशिकता से मुक्ति संभव है। दलित समुदाय के लिए नए अवसर उपलब्ध हो सकते हैं और इन अवसरों का लाभ उठाकर अवमाननापूर्ण जीवन से मुक्ति संभव है। पिछली सदियों में मनुष्य और समाज को और व्यवस्थित बनाने के दावे के साथ आई विभिन्न विचारधाराएँ जब दलित समस्या का पूर्ण समाधान नहीं दे सकीं, उनके प्रश्न बार बार हाशिए पर छोड़ दिए गए, तब पारिवेशिकता से मुक्ति के लिए दलित बुद्धिजीवियों ने नए तरीके अख्तियार किए ताकि उनकी लड़ाई अब पीछे न छूटे। दलित चिंतक गोपाल गुरु ने ठीक रेखांकित किया है कि भूमंडलीकरण एक ऐसे विचार और व्यवहार का नाम है जो अपनी सार्वभौमिकता के ज़रिए व्यक्तियों और समुदायों को उनकी पारिवेशिकता का अतिक्रमण करने का आश्वासन देता है।
व्यक्ति और समुदाय के तौर पर दलित अपनी पारिवेशिकता को तोड़ने के लिए सबसे ज़्यादा व्याकुल है। चिंतकों की यह धारा ज्योतिबा फुले की तटस्थता की महत्वपूर्ण थीसिस को अपनाते हुए वैश्वीकरण की प्रक्रिया के प्रति तटस्थ रवैया रखकर दलित समुदाय के लिए अवसर ढूंढ लेना चाहती है। Gail Omvedt, Narendra Jadhav, G Aloysius, Chandrabhan Kumar और शरण कुमार लिम्बाले जैसे चर्चित नाम वैश्वीकरण की प्रक्रिया का लाभ उठाने के पक्षधर हैं। जातिवाद के विकास के पीछे के सामाजिक सांस्कृतिक कारकों के अतिरिक्त आर्थिक कारकों पर भी बराबर नज़र रखने वाली चिंतकों की जो दूसरी धारा है, उसका यह मानना है कि वैश्वीकरण की इस प्रक्रिया में दलितों के लिए अवसर पूरी तरह समाप्त हो जाएँगे, क्योंकि यह प्रक्रिया हाशिए के समाज का और भी हाशियाकरण करती चली जाएगी। S K Thorat, Kamal Bharti, K S Chalam, S Nanchariya, D R Nagaraj, Abhay Kumar Dubey, manager Pandey, Gopal Guru और बजरंग बिहारी तिवारी जैसे कई बुद्धिजीवियों का मत है कि वैश्वीकरण का यह दावा कि वह हाशिए को केंद्र दे रही है मात्र छलावा है। इन चिंतकों का कहना है कि वैश्वीकरण के माध्यम से फल फूल रहे पूंजीवाद, बाजारवाद, उपभोक्तावाद, अराजनीतिकरण, अमेरिकीकरण, अलोकतांत्रिकीकरण, राष्ट्र राज्यों के क्षय, सांस्कृतिक बहुलता के ह्रास, बाजार केंद्रित समरूपीकरण के बीच में से दलित समस्या का सफल समाधान ढूंढना संभव नहीं है। गोपाल गुरु की चिंता है कि यह सही है कि दलितों में अपने परिवेश की सीमा तोड़कर सार्वभौम की ओर न जा पाने की हताशा है, लेकिन क्या सतत संघर्ष और गहन चिंतन के जरिए उपलब्ध होने वाला सार्वभौम वही है जो भूमंडलीकरण उपलब्ध कराने का आश्वासन दे रहा है? क्या इस सार्वभौम तक छलांग लगाने के चक्कर में भूमंडलीकरण के दलित पैरोकारों ने फुले अंबेडकर विचारधारा से नाता पूरी तरह ही नहीं तोड़ लिया है? पारिवेशिकता से मुक्ति का प्रश्न और वैश्वीकरण।
उपयुक्त विवेचन से स्पष्ट है कि पारिवेशिकता से मुक्ति की आकांक्षा ने अनेक दलित बुद्धिजीवियों और रचनाकारों को वैश्वीकरण की ओर अत्यधिक आकर्षित किया है। आज भी भारत का ज़्यादातर दलित समुदाय गाँव में ही बसता है। ग्रामीण जीवन में उन्होंने जिस तरह की जातिगत प्रताड़ना झेली है और अवमाननापूर्ण जीवन व्यतीत किया है, उसने उन्हें शहरों की ओर आकर्षित किया है। उन शहरों की ओर जिसे वैश्वीकरण ने खुशहाली और सुख की जगह बनाकर प्रस्तुत किया है। ग्रामीण जीवन की विद्रूपताओं का चित्रण हमारे दलित साहित्य में अत्यधिक मिलता है। गाँव की जो स्वीकृत छवि हिंदी साहित्य में रची गई है, दलित रचनाकारों ने उस छवि को ध्वस्त कर दिया है और यह प्रवृत्ति सिर्फ़ दलित आत्मकथाओं में ही नहीं दिखाई देती, यह प्रवृत्ति दलित कविताओं में भी पूर्णतः दिखाई देती है। ओम प्रकाश वाल्मीकि की कविता, तब तुम क्या करोगे, इस दृष्टि से अत्यधिक महत्वपूर्ण है। ओम प्रकाश वाल्मीकि लिखते हैं, यदि तुम्हें धकेल कर गाँव से बाहर कर दिया जाए, पानी तक न लेने दिया जाए कुएँ से, तब तुम क्या करोगे? गाँव की यह स्थिति दलितों को अपना अलग स्वर अख्तियार करने के लिए विवश करती है। कई दलित चिंतकों ने आंबेडकर के चिंतन में से इस बात के लिए तर्क भी ढूंढ निकाला, क्योंकि आंबेडकर यह सुझाव देते हैं कि दलितों को शहर की ओर रुख करना चाहिए। आंबेडकर का यह मानना था कि गाँव पारिवेशिकता का प्रतीक है और शहर सार्वभौमिकता का। गाँव में मनुष्य गुलामी की जंजीर में जकड़ा रहता है और शहर में मुक्ति संभव है। लेकिन समकालीन दलित रचनाकारों ने सहज ही यह समझ लिया कि गाँव से सभी पीछा नहीं छुड़ा सकते और शहर में भी अवमाननापूर्ण जीवन से मुक्ति संभव नहीं है। अगर आप दलित आत्मकथाओं को देखेंगे तो पाएँगे कि शहर में अवमाननापूर्ण जीवन की कुरूपताएँ उन्होंने अत्यधिक चित्रित की हैं।
अपने अपने पिंजरे हो, तिरस्कृत हो या जूठन हो, आप इन सभी आत्मकथाओं में देखेंगे कि शहर में भी दलित युवाओं के लिए मुक्ति का रास्ता नहीं है। अवमाननापूर्ण जीवन उन्हें झेलना ही पड़ता है और इसके प्रतिरोध करने के अलग अलग तर्क उन्हें निरंतर तैयार करते रहने पड़ते हैं। इसका तात्पर्य यह है कि मुक्ति तब तक संभव नहीं है जब तक समानता की अवधारणा, समानता की भावना गांव और शहर दोनों ही जगह समान रूप से व्याप्त न हो जाए, वह दोनों ही जगह पूर्णतः स्वीकार न कर ली जाए। डी आर नागराज इस संदर्भ में लिखते हैं कि गांव अछूतों के लिए नरक के कुंड हैं, लेकिन ज़रूरत गांवों को ही रहने के लायक बनाने की है। इस स्थिति ने दलित रचनाशीलता में वैश्वीकरण के अस्वीकार के लिए भी जगह तैयार की है। समकालीन दलित साहित्य में शहर में अवमानना से मुक्ति की उम्मीद के टूटने की छवियां कई रचनाओं में उभर कर आई हैं। जयप्रकाश कर्दम की नो बार कहानी इस बात को प्रमाणित करती है कि जाति व्यवस्था की जड़ें इतनी गहरी हैं कि कितनी भी पढ़ाई लिखाई हो जाए, कितने भी ऊंचे उठ जाएं, कितने भी शहरी हो जाएं, इससे मुक्ति संभव नहीं हो पा रही है। एक शिक्षित दलित युवा शादी के विज्ञापन में नो कास्ट बार देखकर यह सोचता है कि यह परिवार संकीर्णताओं से मुक्त होगा, किंतु कहानी का अंत अवमानना की निरंतरता में ही होती है। दयानंद बटोही की सुरंग, अजय नावरिया की मुखौटों के बीच, पूनम तुषामन की बिच्छू, सुधीर सागर की भंगन डॉक्टरनी, कैलाश वानखेड़े की महू, विपिन बिहारी की आपकी जात छोटी है, शिवराज सिंह बेचैन की होनहार बच्चे, रंजना जायसवाल की सिलसिला जारी है और अनिता भारती की सीधा प्रसारण जैसी कई समकालीन कहानियों में ऐसी ही अन्य परिस्थितियों का वर्णन मिलता है। विनोद विश्वकर्मा ने दिल्ली में कनाट प्लेस पर कविता में इन अपरिवर्तनीय स्थितियों को कुछ इस तरह रेखांकित किया है।
कभी कभी वह कुछ शब्द सुनकर उनके अर्थ तलाशती है। भारत अमेरिका की राह पर भूमंडलीकरण, आधुनिकता का अंत, उत्तर आधुनिकता, नई सोच से बदली राहें। अर्थों की इस भूल भुलैया में भटकते हुए, रोज पाखाना और पार्क की गंदगी साफ़ करते हुए वह अपनी दिनचर्या पूरी करती है। कैलाश वानखेड़े की कहानी महू की एक चरित्र कहती है कि हत्यारों के पास होते हैं शुडू, योग्यता, हक जैसे हथियार। धीमी मौत के शस्त्र लगातार चलाते रहते हैं। फिर वह कॉलेज हो, चौराहा, दफ्तर या टीवी, अखबार, अब तो नेट भी है। इनसे बचने के लिए रास्ते की तलाश करते हैं तो आत्महत्या की खाई में पहुँच जाते हैं। कृष्णकांत की कहानी, नौ बच्चों की माँ और विपिन बिहारी की कविता प्रयोगशीलता के गाँव में भी इस दृष्टि से विशिष्ट हैं। रुक गई है ब्लू फ़िल्म के लिए सिमरन की बहू अपने गाँव को। गाँव कहूँ या उसे जो उगाए गए हैं प्रयोगशालाओं में। शहर के इस नए विकसित चरित्र के बारे में कवि जयप्रकाश लीलवान कहते हैं, नया शहर आदमी के पदार्थीकरण की स्थितियों का जंक्शन है। इन परिस्थितियों के बारे में वैश्वीकरण के समर्थक बुद्धिजीवियों का कहना है कि संस्कृतियों और सभ्यताओं के नष्ट होने का हवा खड़ा किया जा रहा है, ताकि दलित समुदाय को जो अवसर उपलब्ध हो रहे हैं, उनसे उन्हें पुनः वंचित किया जा सके और दलित प्रश्न को पुनः हाशिए पर धकेला जा सके। अंग्रेज़ी भाषा और शिक्षा को महिमा मंडित कर ये वैश्वीकरण द्वारा उपलब्ध अवसरों को दलित समुदाय के लिए बचा लेना चाहते हैं। किंतु विमर्श से इतर दलित रचना धर्मिता, पारिवेशिकता से मुक्ति के लिए इतने सहज मार्गों पर जाने के बजाय पूरे परिवेश को ही तोड़ना चाहती है। कई दलित रचनाओं में यह अभिव्यक्ति दिखाई दे रही है कि पहले से ही ऐसा होता आया है कि परंपरा में विद्यमान तमाम लेखन को नकारा जाता रहा है, उसे उचित स्थान नहीं मिला है, इतिहास में उसे उसकी जगह नहीं मिली है कि इसी बीच वैश्वीकरण जिस सांस्कृतिक समरूपता को तैयार करना चाह रहा है, उससे तो भाषा और संस्कृति ही खतरे में पड़ जाएगी।
जिसका असर यह होगा कि दलित समुदाय का पूरा सांस्कृतिक अतीत ही नष्ट होने की ओर अग्रसर हो जाएगा। सच्चे साहित्य के दबाए जाने और गौरवमयी इतिहास के रौंदे जाने की पीड़ा पूरे दलित साहित्य में बिखरी पड़ी है। इसलिए दलित साहित्यकार सबसे पहले अपने इतिहास की पुनर्व्याख्या चाहता है। सांस्कृतिक साहित्य, सांस्कृतिक साहित्यिक अतीत का उद्घाटन गर्व और आत्मविश्वास को रूपाकार देता है और यह तभी संभव है जब जन भाषाओं और उनके साहित्य की रक्षा हो। लोक कथाओं में दलित मुक्ति के लिए जो स्वर है, वह मेहनत का समाज का आकांक्षी है, भोगवादी मूल्यों का विरोधी है। राजनीतिक चेतना और वैश्वीकरण। भारत में दलित साहित्य के विकास का सबसे प्रमुख कारण राजनीतिक चेतना ही रहा है। दलित साहित्यकार सिर्फ़ साहित्य की बात नहीं करते, वे आंदोलन की भी बात करते हैं। हम यह देख चुके हैं कि वैश्वीकरण से उपजी परिस्थितियों का विश्लेषण दलित साहित्य में दिखाई देता है। यह विश्लेषण और भी सफल हो पाएगा अगर दलित राजनेता, चिंतक, विचारक, बुद्धिजीवी वैश्वीकरण के बारे में अपनी राय और भी स्पष्ट कर लेते हैं। वैश्वीकरण के बारे में स्पष्ट राय के इस अभाव ने दलित साहित्य की धार को निश्चय ही प्रभावित किया है। हालाँकि इधर हम देखते हैं कि जो दलित चिंतक या रचनाकार यह मानते हैं कि वैश्वीकरण हाशिए के समुदाय का और भी हाशियाकरण कर देगा, वो इस बात को लेकर सचेत हैं कि राजनीतिक व्यवस्था के साथ वैश्वीकरण की प्रक्रिया के संबंध को गहराई से खंगाला जाए, उसका विश्लेषण किया जाए। कंवल भारती वर्ष 2000 में हमने तमाम विद्रूपताओं के साथ प्रवेश किया है का तर्क देते हैं। कंवल भारती कहते हैं कि हम कितने महान हैं कि हमने मरने नहीं दी अपनी सामंती संस्कृति। इस उत्तर आधुनिक वैश्वीकरण की व्यवस्था में भी इसलिए स्वागत करें, नव वर्ष का जश्न मनाएँ, डिस्को में थिरकें पाप के धुन पर, टकराएँ शराब के जाम उन शासकों के नाम जिन्होंने वर्ण व्यवस्था को जीवित रखा।
जिसके बिना संभव ही नहीं है हमारा विकास, हमारी समृद्धि और हमारी सत्ता। कंवल भारती यह चिंता व्यक्त करते हैं कि वैश्वीकरण से उपजी परिस्थितियों के बीच दलित राजनीति अपने अनुकूल दिखने वाली शक्तियों की तुलना में प्रतिगामी शक्तियों के साथ भी समझौता करते दिखाई दे रही है। आम्बेडकर की राजनीति पूरी तरह धार्मिक सांप्रदायिकता के खिलाफ थी, लेकिन आज के दौर में कोई भी यह नहीं कह सकता कि कई दलित राजनेता उस ओर भी चले जाएँगे जिसके खिलाफ अंबेडकर ने अपनी आवाज़ बुलंद की थी। कंवल भारती यह स्वीकार करते हुए कि चुनौतियाँ गंभीर है, लिखते हैं, नब्बे के दशक के आरंभ में जिस दलित राजनीति ने सामाजिक परिवर्तन और सामाजिक न्याय के नारे के साथ भारतीय राजनीति में अपना महत्वपूर्ण स्थान बनाया था, वह जिस तेजी से ऊपर उठी थी, आज दशक के खत्म होते ही उतनी ही तेजी से नीचे गिरकर स्वयं भी खत्म हो गई है। यह स्थिति देखते हुए राजनीतिक रूप से आज के अत्यधिक सचेत कवि जयप्रकाश लीलवान कहते हैं, भूमंडलीकरण स्वयं के भेड़ियों को सब कुछ पर आच्छादित करते हुए आक्रमण करने वाले पूंजीवादियों के पैरवीकारों की व्यूह रचना है। दलित रचनाशीलता में यह मत उभर कर आ रहा है कि इस वैश्वीकरण का दुष्प्रभाव विभिन्न देशों में रह रहे हाशिए के तबकों पर समान रूप से पड़ेगा। इसलिए इसके प्रतिरोध की चेतना अर्जित करने का दायित्व समान रूप से हाशिए के लिए लड़ रहे हर साहित्यकार पर है, चाहे उसकी अस्मिता कुछ भी हो। कमल भारती लिखते हैं, हम नई सदी में प्रवेश कर रहे हैं। उस व्यवस्था के साथ जिसमें करोड़ों मजदूरों का, आदिवासियों का, गरीबों का विस्थापन है, दमन और भूख की विभीषिकाएँ हैं और उन पर कानून की सहमतियों की विडंबनाएँ हैं। इस तरह DALIT SAHITYA का सामान्य चरित्र अब वैश्वीकरण विरोधी आकार ले रहा है, किंतु राजनीतिक स्तर पर उसके प्रति सतर्कता की कमी की वजह से कई बार विचारकों का द्वंद्व रचनाकारों में भी दिखाई देता है।
रचनाकार अपने लेखन में वैश्वीकरण द्वारा पैदा की गई परिस्थितियों के विरोध में दिखाई देते हैं और बातों में उसके समर्थन में। दलित राजनीतिक सामाजिक आंदोलन जिस तरह अतीत में साहित्य को प्रभावित करते रहे थे, दलित साहित्यकार जिस तरह अपने नेतृत्व से प्रेरणा लेकर रचनाएँ लिख रहे थे, आज आवश्यकताएँ और परिस्थितियाँ पहले से गंभीर होने के बावजूद दलित साहित्यकार संवेदना के धरातल पर तो बहुत सी बातें कह पा रहे हैं, किंतु वैचारिक राजनीतिक नेतृत्व को लेकर दुविधा में खड़े हैं। इसीलिए मैनेजर पांडे ने लिखा है कि मराठी में दलित साहित्य के सैद्धांतिक आधार का निर्माण महात्मा फुले और अंबेडकर के चिंतन से हुआ है। हिंदी क्षेत्र में दलित चिंतन की वैसी कोई परंपरा नहीं रही है। इसलिए आज के दलित लेखकों को अपनी रचनाशीलता के विकास के साथ साथ उसके सैद्धांतिक आधार का भी निर्माण करना है। वैश्वीकरण की प्रक्रिया के विस्तार के साथ कई दलित बुद्धिजीवियों और रचनाकारों का यह मानना है कि समाज के अन्य प्रगतिशील तबकों के साथ उन्हें अपना संबंध सुदृढ़ करना चाहिए। ऐसा इसलिए है क्योंकि इधर के वर्षों में ऐसी मनोवृत्तियों का जन्म हुआ है और सत्ता का प्रतिगामी शक्तियों के साथ ऐसा गठबंधन कायम हुआ है कि प्रगतिशील तबकों को व्यापक लड़ाई के लिए तैयार रहना होगा। लेकिन दलित रचनाकार यह भी समझते हैं कि इस व्यापक गठबंधन के क्रम में उन्हें लगातार सवाल खड़े करते रहने चाहिए। वामपंथी आंदोलन के सामने उन्होंने ऐसे ही सवाल लगातार प्रस्तुत किए हैं। ऐसी ही एक कविता है जयप्रकाश लीलवान की कॉमरेड से बातचीत। इसमें जयप्रकाश लीलवान शिकायत रखते हैं कि वसुधैव कुटुंबकम की स्वर्ण लफ्फाजियों के ठीक पड़ोस में पानी भंगिन की सूजी देह का भयानक अनुभव इस मुल्क के माथे पर लगे हिमालय जैसे प्रश्न चिन्हों के जवाब कहाँ जाते रहे, कॉमरेड? आज कई दलित रचनाकार अन्य प्रगतिशील तबकों के साथ अपना गठबंधन और मज़बूत करना चाह रहे हैं, क्योंकि उनका मानना है कि व्यापक राजनीतिक लक्ष्य के लिए लड़ाई को व्यापक करना होगा, अन्यथा हाशिए के समुदाय का हाशियाकरण और भी तीव्र होता जाएगा।
आप अगर ओम प्रकाश वाल्मीकि की जूठन देखेंगे या जयप्रकाश कर्दम की रचना छप्पर देखेंगे तो आप पाएँगे कि दलित समुदाय के लिए लड़ने वाले लोगों में वहाँ सिर्फ़ दलित पृष्ठभूमि से आने वाले लोग नहीं हैं, बल्कि अन्य समुदाय से आने वाले लोग भी बराबर शामिल हैं। दलित स्त्री लेखन और वैश्वीकरण। वैश्वीकरण के इस दौर में दलित स्त्री लेखिकाएँ दलित आंदोलन को पुनर्विश्लेषित करने की मांग कर रही हैं, क्योंकि जो पुरानी पितृसत्तात्मक संरचनाएँ हैं, वे कम होने का नाम ही नहीं ले रही। अगर दलित स्त्री लेखन को गहराई से खंगाला जाए तो आप पाएँगे कि जो समुदाय हमारे समाज में जितने हाशिए पर है, वह वैश्वीकरण की प्रक्रिया के उतने ही विरोध में खड़ा है। दलित महिला लेखिकाओं के पास या दलित स्त्रियों के पास वैश्वीकरण की सैद्धांतिक उतनी गढ़ी हुई अभी नहीं हो सकती है, लेकिन जो अनुभव और संवेदनाएँ वे प्रकट कर रही हैं अपनी रचनाओं में, वे इन सैद्धांतिक समझदारियों से कहीं ज़्यादा परिपक्व दिखाई देती हैं। दलित स्त्रियों और जनजातीय स्त्रियों के समक्ष प्रश्न अभी मोबाइल और इंटरनेट के प्रयोग का नहीं है। प्र, उनके सामने प्रश्न विदेश घूमने का नहीं है। उनके सामने प्रश्न शहर की खुशहाली का लाभ उठाने का नहीं है, बल्कि उनके सामने प्रश्न यह है कि दैनंदिन जीवन को कैसे संचालित किया जाए, रोज का कार्य व्यापार कैसे संभव बनाया जाए। उनके सामने समस्या बिल्कुल भिन्न किस्म की है, जिसका समाधान वैश्वीकरण ने अभी तक प्रस्तुत नहीं किया है। कवि कैलाश वानखेड़े ने इन परिस्थितियों को बहुत अच्छे से चित्रित किया है। महू और सीधा प्रसारण जैसी कहानियाँ इस बात को प्रमाणित करती हैं कि वैश्वीकरण के दौर में दलित स्त्रियों के शोषण के और भी नए तरीके ईजाद किए जा चुके हैं। लो प्रोफ़ाइल कोट अन कोट में है, लो प्रोफ़ाइल स्त्री की ओर किसी का ध्यान नहीं है, आखिरी आदमी की ओर किसी का ध्यान नहीं है। ग्लोबल इन्वेस्टर्स किसके लिए आ रहे हैं, इसकी चिंता किसी को नहीं है। इन सब के बीच कैलाश वैश्वीकृत माध्यमों के बीच से महिला कुली दुर्गा के लिए जगह तलाशते हैं।
दुर्गा, आँख जल रही है मेरी कि बुखार से तप रहा हूँ और पढ़ नहीं पा रहा हूँ नई दुनिया, जिसके पेज थ्री पर लिखा है, शहर की सड़क ठीक नहीं है। धूल और गड्ढों को देखकर ग्लोबल इन्वेस्टर्स कैसे मीट करेंगे? कैसे होगा आयोजन? बचे हैं सत्रह दिन। मंत्री जी, अखबार, अफसर, सबकी जायज़ चिंता के बीच तुम, तुम्हारा फेस है फेसबुक पर। इन विकृत परिस्थितियों में दलित लेखिकाएँ दलित प्रश्न को बिल्कुल भिन्न तरीके से खंगालने की मांग कर रही हैं। वे एक कदम और आगे बढ़ना चाहती हैं। अनिता भारती लिखती हैं, तुमने कहा पितृसत्ता, हमने कहा ब्राह्मणवादी पितृसत्ता। DALIT SAHITYA के इस मांग को कि भारतीय समाज को समझने के लिए इसका परत दर परत अवलोकन जरूरी है, दलित स्त्रियाँ एक और चरण आगे ले जा रही हैं। भारतीय समाज में अगर एक परत जाति व्यवस्था का है तो एक परत पितृसत्ता का भी है। वैश्वीकरण के गाजे बाजे में इस पितृसत्ता से मुक्ति की कोई स्थिति इन दलित लेखिकाओं को नहीं दिखाई दे रही है। उसकी इस समझदारी के बनने का कारण उसका अन्य से अधिक हाशिए पर होना है। जहाँ वैश्वीकरण उन्हें वस्तु और उत्पाद की शक्ल दे रहा है, वहीं पितृसत्ता उसे भोग्या और नौकर के रूप में देख रहा है। रजनी तिलक की कविता है, आज इस आधुनिक युग में जब गर्भ में ही कन्या का वध होता है, वहाँ से बच जाए तो दहेज की आग में ससुराल में उसका होम होता है। नारी इस युग की त्रासदी है, पतित संस्कृति की गुलाम है। सुष्मिता सेन और ऐश्वर्या वो बन रही हैं पूंजीवाद मकड़जाल का खिलौना। सावित्री माई फुले तुम तो इनसे अलग थी। चर्चित कवित्री सुशीला टाकभौरे ने निजीकरण और वैश्वीकरण का जमकर विरोध किया है। सुशीला का मानना है कि उदारीकरण, निजीकरण और भूमंडलीकरण हाशिए के समाज को बंधुआ मजदूर बनाकर ही छोड़ेंगे। पिछले संघर्षों के बीच से जो सफलताएँ हासिल की हैं दलित समुदायों ने, उन्हें छीनने की प्रक्रियाएँ हैं ये उदारीकरण और वैश्वीकरण। आरक्षण जैसी सफलता सेवाओं के निजीकरण से विफलताओं में तब्दील होती जाएँगी। इसी तरह अनिता भारती का कहना है कि भूमंडलीकरण, बाजारीकरण के चलते उसके श्रम की कीमत दिन पर दिन कम होती जा रही है, जिसके कारण उसके परिवार पर व उसके ऊपर इसका सीधा असर पड़ रहा है।
आर्थिक चुनौतियाँ सुलझने की जगह और उलझ रही हैं। दलित स्त्रियों की शिक्षा का दर बहुत नीचे है। वे अधिकांशतः खेत और कारखानों में अल्प वेतन पर काम कर रही हैं। इसलिए वे जनांदोलनों की बात करती हैं, वैचारिक लड़ाई जारी रखने की बात करती हैं। सुशीला टाकभौरे लिखती हैं कि समझने लगे हैं अब ये भी क्रांति की बात को, ज़रूरत है बस बारूद के ढेर को मशाल दिखाने की। सबसे ज़्यादा उन्हें चिंता शिक्षा की है। अनीता भारती ने अफ़गानिस्तान की विभत्स घटना के बाद सुनो मलाला बिटिया जैसी मार्मिक कविता लिखी है। सुनो मलाला बिटिया, इन जंगली गिद्धों ने जबरन बंद कराए थे 400 स्कूल, उनकी चाबी खोजनी है तुम्हें, क्योंकि ये फकत स्कूल नहीं, ये रोशनी की मीनारें हैं। निष्कर्षतः यह कहा जा सकता है कि वैश्वीकरण द्वारा पैदा की गई परिस्थितियों में पारिवेशिकता से मुक्ति की आकांक्षा ने दलित चिंतकों, बुद्धिजीवियों और रचनाकारों को पुनः एक बार उद्वेलित किया है। चिंतकों और रचनाकार, रचनाकारों की एक धारा यह मानती है कि इस परिस्थिति से जो अवसर उपलब्ध हो रहे हैं, उनका दलित समुदाय के लिए लाभ उठाने के लिए प्रयोग किया जाए। लेकिन चिंतकों की एक दूसरी धारा है जो यह मानती है कि वैश्वीकरण जिन प्रक्रियाओं को जन्म दे रहा है, उसमें दलित समुदाय के लिए अवसर नहीं है, उनका हाशियाकरण बढ़ता ही जाएगा। जहाँ तक DALIT SAHITYA की बात है, उसका सामान्य चरित्र सामाजिक विद्रूपताओं, असमानताओं के विरुद्ध खड़े होने का रहा है। वैश्वीकरण की वर्तमान प्रक्रिया के संबंध में अभी वहाँ स्वर तैयार हो ही रहा है, किंतु अभी तक जो स्वर तैयार हुआ है उसका सामान्य चरित्र वैश्वीकरण द्वारा उत्पन्न परिस्थितियों के अस्वीकार का ही रहा है। समकालीन दलित रचनाकार यह मान रहे हैं कि कहीं फिर से एक बार हड़बड़ी में हम अवमानना से मुक्ति की कामना लिए हुए अपने सवालों को पीछे तो नहीं छोड़ दे रहे।
ये दलित रचनाकार जो प्रगतिशील शक्तियों के साथ अपना गठबंधन मजबूत बनाना चाहते हैं, वे मानते हैं कि फुले अंबेडकर के रास्ते चलकर और अन्य प्रगतिशील शक्तियों के साथ सहमति बनाकर ही मुक्ति संभव है। उनकी सबसे पहली प्राथमिकता यह है कि अशिक्षा और गरीबी, ये दो सबसे बड़े अभिशाप माने जाते हैं दलित समुदाय के लिए। इसलिए इन दलित रचनाकारों का यह मानना है कि सबसे पहले अशिक्षा और गरीबी के खिलाफ सामाजिक चेतना तैयार की जाए। इनका यह मानना है कि जब तक भारत में जातिवादी मनोग्रंथि के खिलाफ सामाजिक चेतना तैयार नहीं हो जाती, जब तक संविधान में लिखे गए दो शब्द समानता और बंधुत्व सार्वभौम तरीके से पूरे समाज पर लागू नहीं हो जाते, तब तक दलित समुदाय की मुक्ति संभव नहीं है। इसलिए आर्थिक वैश्वीकरण से पहले ये दलित रचनाकार अपने प्रश्नों का वैश्वीकरण चाहते हैं। इन दलित रचनाकारों का मानना है कि समस्या का समाधान तब तक नहीं है जब तक दलित रचना धर्मिता सिर्फ वर्तमान वंचितों की मुक्ति का रास्ता तलाशती है, बल्कि समाधान तब होगा जब भविष्य में भी ऐसी परिस्थितियां निर्मित नहीं होंगी कि कोई भी वंचित हो या शोषित हो। जब भविष्य में भी एक ऐसे आंगन का निर्माण होगा जिसमें सबको समान अधिकार मिलेंगे, ऐसे वृक्ष का रोपण होगा जिसमें सभी को समान रूप से फल देने की ताकत होगी। ये रचनाकार मानते हैं कि DALIT SAHITYA का महत्व तभी स्थापित होगा जब यह साहित्य सिर्फ वर्तमान वंचितों की मुक्ति का रास्ता न खोले, बल्कि वह रास्ता दिखाए जिससे भविष्य में भी कोई शोषित और पीड़ित न रहे। वे एक ऐसे आंगन का निर्माण चाहते हैं जहां सभी के लिए बराबर जगह हो, जहां समानता हो और सबके लिए अवसर उपलब्ध हो। मलखान सिंह के शब्दों में, चौरस जमी पर मकान ऐसा बनाऊंगा जहां हर होठ पर बंधुत्व का संगीत होगा। मेहनत कश हाथ में सब तंत्र होगा, मंच होगा, बाजुओं में दिग्विजय का जोश होगा। विश्व का आंगन बृहद आंगन हमारा घर बनेगा, हर अपरिचित पांव भी अपना लगेगा।